हेलो बच्चो देखिए 5 का वर्गमूल ब्राकेट साथ का वर्गमूल तो ये खाली जगा में ग्रेटर होगा स्मॉल होगा और एक्वाल होगा या इस दोनों में कौन बड़ा है कोस्चिन हम लोगा यह है यह बहुत तीजी है इसको कैसे करेंगे देखो यह जो कोस्चिन है उ स्पया प्रमा उगे नेख्ट में करना किया है इसका ओपर स्कोजार य хот लिखना है तो हम लोग तो जानते हैं बड़ी और यह वर्ग कर जाता है इसका अंसार हो गया 5 यह हो गया आपका 7 अब यह 5 जयक्ति अभीजाना है तो आपका साइन होगा less than मतलब पांच छोटा है सा साथ बड़ा है किसे पांच से साथ बड़ा है पांच से तो इसका और टाइप में आंसर जाएगा साथ बड़ा है मतलब साथ का वर्गमूल बड़ा है साथ का वर्गमूल बड़ा है पांच का वर्गमूल से ये भी आंसर हो जाएगा बच्चो यह बड़ा है बच्चो यह बड़ा है बच्चो यह भी हम लोग उसी तरीका से करेंगे लेट सॉल कोश्चिन उतार लिए साथ का वर्गूल जोड़ वन लिखे इसमें डायरक्ट क्या करेंगे स्कोयार यह वर्ग लिखेंगे इसका फॉर्मूला हम लोग इसका हम लोग फॉर्मूला यहां पर लिखेंगे क्या फॉर्मूला होता है ए प्लस बी का होल स्कोयार ता उसका फॉर्मूला होता है एक का स्कोयार मतलब यहां पर यह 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 बी है A का स्कोयार प्लस 2 A A का जगा में 7 का वर्गमूल B का जगा में 1 प्लस B का वर्गमूल यह हम लोग बहुत 7 क्लास में सॉल्व किये हैं तीखे अब यह वर्गमूल और स्कोयार कट जाता है यह हो गया 7 प्लस यह इसका अंसर हो जाएगा 2 गुना 7 का वर्गमूल और 1 का वर्ग होता है 1 अब यह देखो 7 1 8 हो गया 8 प्लस 2 गुना 7 का वर्गमूल सेव उसी तरीका से इसको भी हम लोग का वर्गमूल निकालेंगे इसका अंसर निकला 8 प्लस 2 गुना 7 का वर्गमूल और इसका अंसर निकला 8 plus 2 into square root of 15, ठीक है, तो 8, 8 equal हो गया, 2, 2 equal हो गया, यहाँ पे हम लोगा हो जाएगा 15 का वर्मूल और 7 का वर्मूल, तो हम लोग यह जैसे निकाले थे, यही चीज को जब मेंटाली सोचेंगे, तो हम लोग किये बला हो जाएगा, 15 का वर्मूल बड़ा हो जाएगा, 7 का कि बाएगा हो जाएगा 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 ह